यह पहले देखा गया था कि सीरत कार्तिक से बचने की कोशिश कर रही है और इसलिए उसने अपने व्यापारिक प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। बाद में रणवीर सीरत को उसके गलत फैसले का एहसास कराते हैं और इस प्रस्ताव को स्वीकार करना चाहते हैं। इस प्रकार सीरत रणवीर के साथ गोयनका हवेली में प्रस्ताव स्वीकार करने के लिए पहुंचती है, जब रणवीर को किसी महत्वपूर्ण काम के कारण छोड़ना पड़ा। सीरत को कार्तिक से मिलने के लिए अकेले जाना पड़ा जब उसने वहां से भागने का फैसला किया क्योंकि वह कार्तिक का सामना नहीं कर सकती। सही समय पर कार्तिक ने प्रवेश किया और सीरत के मौन निकास को रोक दिया। सीरत अब कार्तिक और उसके सवालों का कैसे सामना करेगी? देखना दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है। ऐसा लगता है कि सीरत कार्तिक की गोयनका हवेली जाती है, जहां उसे जल्द ही भागने का रास्ता मिल जाता है। जब वह अपना सामान ले जा रही थी और कार्तिक से दूर जाने की कोशिश कर रही थी तो वह यात्रा कर रही थी। सीरत गिर जाती है जब कार्तिक उसे अपनी बाहों में पकड़ लेता है। जब प्यार की चिंगारी दिखाई देती है तो सीरत और कार्तिक एक आंख बंद कर लेते हैं। सीरत को अजीब लगता है और वह जल्द से जल्द कार्तिक से दूर होने की कोशिश करती है। इसके अलावा सीरत को लगता है कि वह रणवीर के बजाय कार्तिक के लिए पागल हो रही है और जल्द ही रणवीर से मिलना चाहती है। देखना दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है। यह पहले देखा गया था कि सीरत को रणवीर के बजाय कार्तिक के लिए अपने प्यार के बारे में पता चलता है, इसलिए वह रणवीर के साथ कुछ अच्छा समय बिताने का फैसला करती है। सीरत रणवीर को रोमांटिक डेट पर ले जाती है, जहां सीरत कार्तिक के गोयनका परिवार को ज्यादा समय नहीं देना चाहती। दूसरी तरफ कैरव कार्तिक को स्कूल में अपने बॉक्सिंग मैच के बारे में बताता है, जहां उसने सीरत का नाम कोच के रूप में दिया है। इसलिए कार्तिक को रणवीर सीरत की रोमांटिक डेट को बर्बाद करना पड़ा। देखना दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है।